हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे BASICS OF BETTING के बारे में। बैटिंग में कौन-कौन से बेसिक टर्म्स होते हैं जिनका हम अक्सर इस्तेमाल करते हैं अपनी बैटिंग में या जिनको हम अक्सर सुनते हैं। अगर आप बैटिंग करते होंगे और तो आप अक्सर इन शब्दों को सुनते होंगे कि इस मैच में ये FAVOURITE TEAM है या NON FAV TEAM कौन सी है, या खाने की एंट्री करिए। आप कई चैनल्स में ऐड होंगे, वहाँ पे आप देखते होंगे आपको खाने की एंट्री दी जाती होगी, मैसेज आता होगा कि लॉस कट कर लीजिए, और छोटा रेट आता होगा तो बताया जाता है बुक सेट कर लीजिए। उसके बाद आपको नन कटिंग कुछ टिपर्स रहते हैं जो आपको कहते हैं नन कटिंग रही है इसमें। तो इन सारे शब्दों का क्या मतलब है वो इस वीडियो में आपको समझाऊंगा। इन बेसिक टर्म्स को आप एनसीईआरटी समझिए। जब भी हम पढ़ाई तैयारी करते थे तो जो कंपटीशन की तैयारी अगर आपने की होगी तो ये तो आपको पता होगा कि एनसीईआरटी का कितना महत्व रहता है। तो ये हमारे एनसीईआरटी की तरह ही है। जितने भी आईएएस टॉपर्स रहते हैं तो जब उनसे पूछा जाता है कि हम भी तैयारी करना चाहते हैं, हम भी इस फील्ड में आना चाहते हैं, तो हम कहाँ से शुरुआत करें, तो वो सजेस्ट कर क्या करते हैं, वो बड़ी-बड़ी एडवांस बुक्स को नहीं सजेस्ट करते हैं, वो सजेशंस देते हैं कि आप एनसीईआरटी से शुरू करिए। जो बेसिक है, जो बेसिक है उसको आप पहले सीखिए, उसके बाद फिर आप एडवांस बुक्स पे आइए। कहने का मतलब है ये जो बेसिक टर्म्स हैं, बैटिंग का क्या-क्या बेसिक्स है, उसको आप बहुत अच्छे से समझ लीजिए, ताकि फिर बार-बार आपको वीडियो सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़े कि मैं वो फिर से समझ लूँ। इस वीडियो को देखिए और इसको दो बार चार बार तब तक देख-, देखिए इसको जब तक आपको बहुत अच्छे से समझ में नहीं आ जाता है, और उसके बाद फिर आप उनको इम्प्लीमेंट करिए। और इस वीडियो को मैं बताना चाहूँगा, इस वीडियो को मैंने मॉर्निंग में अपलोड किया था, पर उस वीडियो में मैंने सारा लाइव एग्जांपल्स करके दिखाया था। जो मैंने वीडियो जो बेट्स प्लेस की थी अपनी, जो अपना प्रॉफिट किया था, तो उन्हीं का स्क्रीनशॉट लेके अच्छे से समझाया था कि कैसे लॉस कट करना है, कैसे बुक सेट करना है। आप जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, ये मेरा TELEGRAM CHANNEL है Cricket Its Unpredictable। इस पे मैंने ये देख सकते हैं बारह बजे डाला था ये कि यूट्यूब ने वीडियो डिलीट कर दिया है, विनिंग्स दिखा रहा था वीडियो में इसलिए, बट वो मैं वीडियो मैंने वहाँ से अपने TELEGRAM CHANNEL पे डाल दिया है। और साथ ही मैंने इस वीडियो को ये आप देख सकते हैं ऊपर ये पिन मैसेज होता है टेलीग्राम, जब आप जाके ज्वाइन करेंगे ये टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और साथ ही साथ कमेंट्स में दिया हुआ है। आप वहाँ से जाके जब इसको ज्वाइन करेंगे तो इस पिन मैसेज में आपको जाके देखेंगे तो ये वीडियो आपको मिल जाएगा। इसमें मैंने सारे LOSSCUT BOOKSET के लाइव बेट्स के साथ दिखाया था। जब मैंने लॉस कट किया था तो मेरा एक टीम पे चालीस हज़ार का प्रॉफिट था। जब मैंने बुक सेट किया तो मेरा दोनों टीमों पे बीस बीस हज़ार का प्रॉफिट था। इस तरीके से मैंने उसमें दिखाया था, तो आप जाके देखेंगे। इसको आप बेसिक समझिए, देखिए इस वीडियो को, उसके बाद फिर आप उसको लाइव देखिए तो आपको बहुत अच्छे से आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। चलिए देख समझते हैं इसमें FAVOURITE TEAM को देखते हैं। FAVOURITE TEAM, FAVOURITE TEAM क्या होती है? अब हम देखेंगे जिस टीम का रेट लो होता है वो FAVOURITE TEAM होती है। रेट जितना ज़्यादा लो होगा वो टीम उतनी ही ज़्यादा फेवरेट होगी। मतलब है कि उसके जीतने का चांस उतना ही ज़्यादा है। जैसे आप यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऑस्ट्रेलिया वुमेन का रेट है जो सत्ताईस अट्ठाईस पैसे फेवरेट खुला हुआ है, तो ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे कहते हैं कि फेवरेट है सत्ताईस अट्ठाईस पैसा। सेकंड टर्म है हमारा NON FAVOURITE TEAM। जैसे आप देख सकते हैं सेकंड टर्म जो हमारा है वो NON FAVOURITE TEAM का है। NON FAVOURITE TEAM, दो टीमों के बीच में मैच होता है तो उसमें एक FAVOURITE TEAM होती है, एक NON FAVOURITE TEAM होती है। तो हम यहाँ पे हमारी FAVOURITE TEAM तो साउथ ऑस्ट्रेलिया हो गई सत्ताईस अट्ठाईस पैसा, और जो दूसरी टीम है हमारी साउथ अफ्रीका, ये हमारी हो गई NON FAVOURITE TEAM जिसका रेट ज़्यादा होता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टर्म है हमारा खाना और ले करना। समझेंगे इसका क्या मतलब है। और खाने का मतलब होता है ले करना छोटी टीम को। हम जो FAVOURITE TEAM होती है उसको हम ले करते हैं छोटे भाव में। अगर हमको लगता है कि जो FAVOURITE TEAM है वो मैच या तो हार जाएगी या फिर उसका जो रेट है वो हमको ऊपर मिल जाएगा, तो हम वहाँ पर back कर लेंगे। जैसे हम यहाँ पे समझेंगे, हम अगर हमको लगता है कि ऑस्ट्रेलिया यहाँ से मैच हार जाएगी तो हम क्या करेंगे, अगर हम छोटे पंटर के लिए समझेंगे कि वो उसने ऑस्ट्रेलिया को दो से सत, एक हज़ार से खाया तो उसका ऑस्ट्रेलिया पे दो सौ अस्सी, दो से सत्तर मान लीजिए, नहीं तो दो से अस्सी समझिए, दो से, दो से अस्सी माइनस हो जाएगा यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया पे दो से, दो से अस्सी माइनस होगा, दो सौ सत्तर यहाँ पे लिख देता हूँ, दो से अस्सी माइनस हो जाएगा और इधर साउथ अफ्रीका पे प्लस हो जाएगा एक हज़ार रुपया। ये हमारी पहली एंट्री हो गई खाने की, इसको कहते हैं खाना। अगर आप एक हज़ार से खाएंगे तो इधर जैसे अट्ठाईस पैसा लिखा हुआ है तो ये हमारे यहाँ पे उतना इधर माइनस हो जाएगा और दूसरी तरफ उतना प्लस हो जाएगा। ये हमारी खाने की एंट्री हो गई। चलिए नेक्स्ट टर्म है लगाना, लगाना और back करना। अब लगाने का एंट्री क्या करते हैं, लगाना का मतलब है जो FAVOURITE TEAM है उसको विन करना। अब जो लगाने की एंट्री है वो क्या करते हैं, जो बड़ी पंटर्स होते हैं, जो इनकी लिमिट बड़ी है, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, जितना बड़ा पंटर है वो लगाने की एंट्री करता है। जो छोटे पंटर्स रहते हैं वो खाने की एंट्री करते हैं क्योंकि उनका लिमिट कम होता है, वो पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार इस तरीके से खेलते हैं। तो फिर वो लगाने की एंट्री वो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि लगाने का अगर आप यहाँ पे जिस पंटर का लिमिट एक हज़ार रुपये है तो ऐसे ही समझ लीजिए, अगर वो यहाँ पे लगाएगा फिर से तो उसको यहाँ पे दो सौ सत्तर ही रुपये, दो सौ सत्तर रुपये मिलेंगे, दो सौ सत्तर रुपये मिलेंगे तो वो उसका कितना प्रॉफिट है आप समझ लीजिए यहाँ पे हो जाएगा। अगर लगाएगा दो सौ सत्तर रुपये मिलेंगे उसको और एक हज़ार रुपये उसको जाने के होंगे, इसलिए छोटा पंटर खाने की एंट्री लेता है। चलिए नेक्स्ट टर्म है हमारा LOSSCUT करना। अब लॉस का क्या मतलब, कट का मतलब है लॉस को जीरो कर लेना, कि अब कुछ भी हो जाए हमारा लॉस तो नहीं होगा, या तो हमारा प्रॉफिट होगा या नो लॉस नो प्रॉफिट होगा। और जो वीडियो डिलीट हो गई है उसमें आप जाके टेलीग्राम पे देखेंगे, मैंने दो, एक टीम पे मैंने LOSSCUT किया है और दूसरी टीम पे मेरा forty thousand, forty thousand plus हो गया था। अब इसमें समझेंगे एक हज़ार के एग्जाम्पल से, जैसे सत्ताईस अट्ठाईस पैसे का रेट है और इसमें अगर हम फिर से वही एंट्री करेंगे कि हमने सौ एक हज़ार से खाया तो इधर इस टीम, इस टीम पे हमारा दो हज़ार सत्तर माइनस हो गया और दूसरी टीम पे एक हज़ार, एक हज़ार में जाने को और दो हज़ार सत्तर माइनस है। और जैसे ही फिर क्या है LOSSCUT, जब रेट ऊपर आता है, जैसे अट्ठाईस पैसे से जैसे ही छप्पन पैसा गया, अब जब रेट छप्पन पैसा गया तो हम फिर क्या करते हैं उसको डबल से पलट देते हैं। जैसे यहाँ पे अट्ठाईस पैसा था तो हम डबल कट कर देंगे तो हमारा एक तरफ हो जाएगा ज़ीरो, यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया पे ज़ीरो हो जाएगा और इस तरफ हमारा पाँच सौ रुपये या साढ़े चार से साढ़े चार सौ से पाँच सौ के बीच में जैसे भी रेट का रहेगा, पचपा पचास पचपन के बीच में, तो यहाँ पे साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये आने को रहेगा और इधर हमारा शून्य हो जाएगा। इस तरीके से इसको कहते हैं LOSSCUT करना। और जाके TELEGRAM CHANNEL आप ज्वाइन करेंगे, उसमें मैंने बाकायदा पूरा एंट्री के साथ दिखाया है, तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ये दूसरा चीज़ आता है bookset करना, बोथ साइड प्रॉफिट बनाना। अब कौन सी टीम जीतेगी कौन सी टीम हारेगी उससे फिर हमको फ़र्क नहीं पड़ता, हमारी कोई भी टीम जीते हमारा दोनों तरफ एक एक हज़ार एक एक लिमिट हमारा प्रॉफिट हो जाता है और फिर हम मैच को लीव कर देते हैं, वहाँ से कोई भी जीते। उस टेलीग्राम पे आप जाके ज्वाइन करेंगे तो उसमें देखेंगे दोनों टीमों पे मैंने बीस बीस हज़ार प्रॉफिट किया है दोनों तरफ।
अब कौन सी टीम जीतती है फिर हमको नहीं फ़र्क पड़ता है। देखिए जाके बहुत क्लियर हो जाएगा आपको। नेक्स्ट टर्म हमारा कहते हैं नन कटिंग रहना। नन कटिंग रहने का मतलब है विन और लॉस, या तो आप पूरा जीतोगे या पूरा हारोगे। मानिए जैसे इसमें हम देखेंगे कि किसी ने एक हज़ार से ले किया तो उसका दो सौ अस्सी रुपये जाने को रहेगा और एक हज़ार आने को रहेगा, बस। उसके बाद नन कटिंग वाला बंदा कोई एंट्री नहीं करता, या तो उसका एक हज़ार आएगा या दो सौ अस्सी जाएगा। इसको कहते हैं नन कटिंग रहना। ये सात तो बेसिक टर्म्स के बारे में मैंने आपको बताया। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, दस मिनट की पहले से ही हो गई है। और ये मेरा दूसरा वीडियो है जिसमें मैंने होली के दिन फिफ्टी थाउजेंड प्रॉफिट किया था। ये आप भी जाके आप यूट्यूब पे देखिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मेरा जो चैनल है इस पे आप आके सबसे पहले तो इस वीडियो को देखिए, पहले आप इस वीडियो को देखिए और उसके बाद यहाँ पिन पे आके इसको देख देखिए आके लाइव, जब आपको बिल्कुल मज़ा आ जाएगा, जो भी टर्म्स हैं बहुत क्लियर हो जाएंगे आपके। और मेरा यूज़र नेम पड़ा हुआ है चैनल पे, आके मुझे मैसेज करिए, जो भी प्रॉब्लम है मैं आपको रिप्लाई दूंगा और आपको वहाँ पे चैनल पे आपको गाइड करता हूँ। अब आके देखिए, आके मैंने लास्ट वन वीक में अभी वन थाउजेंड वन लाख का प्रॉफिट किया है इस वीक में, वो सारे स्क्रीनशॉट्स चैनल पे हैं, तो आप आइए मैं गाइड करता हूँ आपको। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।